महीर एली के उपरांत से पत्रकारों से उन्होंने बातचीत करते हुए काक कॉंग्रेस पार्टी अब हारी हुई लड़ाई को लेकर आगे लेकर बढ़ रही है उन्होंने यह भी कहा है कि कॉंग्रेस ने अपने प्रत्याशी घोशित कर दिये हैं और सुअभाविक है कि 20-22 दिन का दंगल कॉंग्रेस और बीजेपी की बीच चलेगा वहीं उन्होंने यह भी कहा है कि जिस प्रकार का मौझूदा समय में परी द्रश्य बना हुआ है। कॉंग्रेस पक्ष में पूरी तरह से निराशा अभी भी बनी हुई है। कॉंग्रेस कारिकरताओं की जनता उनकी बात नहीं सुन रही। वही उन्होंने यह भी कहा है कि भाजपा को पिछले तीन दिन में जनता का अभूत पूर्व समर्थन मिल रहा है वही पिछले दो दिन से जो द्रश्य बना है उससे ऐसा लगता है कि हर्याणा में दस दिन की सीट पर भाजपा विजय होगी वनोहर लाल खटर ने कहा कि अब दो दिन से चुनाव में मज़ा आना शुरू हो गया है अब चुनाव लड़ने में मज़ा इसलिए आने लगा है क्योंकि लड़ने वाला सामने है वही अलग-अलग लोगसभा सीट के लिए कॉंग्रेस प्रतियाशी को लेकर उन्होंने कहा कॉंग्रेस पार्डी प्रयोग कर रही है लेकिन उनकी प्रयोग में दम नहीं है और कॉंग्रेस के लोग है जिससे अपना वोड बैंक मानते थे अब वह हैं खिसक रहा है वही जिस वर्व को चार-चार सीट दी जाती थी अब उन्हें दो सीट पर कॉंग्रिस ने सिमेट कर रख दिया है अब जो कॉंग्रिस आगे बढ़ रही है हारी हुई लड़ाई को लेकर के आगे बढ़ रही है अब यह ठीक है कि उन्होंने अपने प्रताशी घोशत किये हैं स्वाभाविक है कि यह 20-22 दिन का जो दंगलाई चलेगा ही लेकिन जैसा मैं द्रिशे देख रहा हूँ उसमें कॉंग्रिस के पक्षों में पूरी निराशा आज भी उनके वरकर्ज में जनता उनकी बात सुननी रही जितना जिस परकार से रिस्पॉंस हमें मिल रहा है और खास करके पिछले तीन दिन में अब भूत पूर्व है क्योंकि स्वभाविक है जब तक दोनों साइड के प्रत्याशे नहीं आते तब तक लोगों में उस परकार का उत्वा देखने को मिलता नहीं हमारे कारकरता पहले से सजग थे लेकिन अब दो दिन से जो दिर्शे बना है मैं फिर से निशुरूप से एक विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि हरियाना की दस की दसीटे यह भात जिन तपाटी की सब्सक्राइब कर रही है कि हमने जो टिकेट वितरन किया है लेग उल्के वह पहला प्रियोग कर रहे हैं और उनके प्रियोग में दम नहीं है क्योंकि जिसको वह अपना वोट मेंग मांते थे वह अपनी कि दो में समेट दी और दो में भी वो कहते हैं एक तो इसलिए बचाई कि बेटा था तो बेटे की सीट को भी समाज अपनी नहीं मानता है और दूसरे का हारी वी पारी वो खेल रहा है कई बार उसके जबनते जब तो ही है तो इसलिए उन्होंने जिस बड़े वर्ग को ठुकर है उसके उस समाज के लोगों के मात्य पर भी चिंता की लगी रहे हैं और बहुत लोगों ने हुंको संपर करना भी शुरू किया है अब यह बाते अलग है कि दिरदर इसके परिणाम में आएगा विश्य है हम सारे समाज को साथ लेकर जलते हम पहले से का है हम जातियों के र यहाँ लगना उसको लगना है और हम कहते हमने कुछ नहीं किया सामने वाले की योग्यता वह अपना अधिकार लेके गई है तो योग्य वक्ति आगे आएं यह हर किसी समाज की आवश्क्ता भी है उनने स्विकार भी किया है आज जिसको कुछ नहीं भी मिलता उसको भी मिल है कि उसको मिला है वो पात्र है वो योग्य है मैं भी जब योग्य बनुगा पात्र बनुगा तो मुझे भी मिलेगा इसलिए बच्चों करनी शुरू कर दिया है लोग भी समझने लग गए हैं यहां जो गरीब है आर्थी रूप से पिछड़ा है ऐसे लोग को लाप पहले मिलना चाहिए स्विकार कर लिया यह कल्यानकारी राज्य जो होता उसका यह दाई तो होता इसलिम करते हैं जो हम कर रहे हैं जनता को पसंद करनाल में शेर के आगे बच्चा दे दिया इस तरह की चर्चा भी है आपका कद और उनको शब्द बच्चा नहीं कुछ और था किया था तर्मंगल सुत्री राजनीति लगातार की जारी प्रदानमंतरी का बयान था मंगल सुत्र ने की हैं उसका इस पर क्या कही है दिखें सर्वक्रणाश आफोस्रका यही है कि वह लोग अब ये बात उन्होंने चला यह कौंगों स्के लोगों ने समपत्ती है और कि इंजी अधिकार होता वो जिसकी कमाई होती हुसके रहती है सरकार तो केवल उसमें एक इंकम टेक्स टाइप जैसे चीज़े होती हैं लेकिन किसी की संपत्ति को सरवे करा करके उसको आगे बाटा जाएगा किसे के बीच में ये बात संभभ भी नहीं है और इस बात को कुल मलाकर करके जनता पसंद भी नहीं करेगी और हम तो इसके विरो करेंगे और हम बैलेट वोक्स पर चुनाव कराएंगे वो तो कल सुप्रीम कोड ने उड़ा दिया तो जैसे सुप्रीम कोड ने एक उड़ा दी है बाकी जनता उड़ा देगी ताज़ा अपडेट्स वह बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अजप्रकास टीवी और बेल आइकन दबाना न भूलेगे